दोस्तो Realme GT New 3T 5G, नाम काफी लंबा है, इसमें हमको features भी काफी ज़्यादा कमाल के देखने को मिल जाते हैं, और मुझे ये बताने की जरुवत नहीं है कि इस वाले phone में आपको कौन कौन से office मिलते हैं, उस हिसाब से अगर देखा जाए तो ये phone एक काफी तगरी एक value कहीं से भी बुड़ा नहीं है, बहुत ज़्यादा कमाल का phone है, in fact ये कुछ मामलों में, नहीं कुछ मामलों में ये कई मामलों में Realme GT New 3T से आगे भी निकल जाता है, दोस्तों latest unboxings and tech related videos देखने के लिए make sure के channel को जो subscribe कर लिए, तो हम लोग आपे वीडियो के starting करते हैं इसके display से, तो आपको दोनों ही phones में display का size काफी ज़्यादा बड़ा देखने को मिल जाएगा, तो phone आपको bulky feel होईंगे, इसके बाद आपको दोनों में full HD plus amulet panel देखने को मिल जाता है, full HD की वज़े से आपको details काफी ज़्यादा बढ़िया देखने मिलेंगी videos में, और amulet panel होने क वज़े से आपको जो colors हैं, जैसी कि red है तो काफी red आपको देखने मिलेगा, वो experience आपको इसमें काफी ज़्यादा कमाल करेने वाला है, इसके बाद जो यहाँ पे 120 हस का हाई इसके इनिफेट है, यह basically display में 4 चान लगा देगा, चुकि यह बहुती ज़्यादा smooth आपका display भी लेकिन real me में आपको एकदम top of the notch आपको देखने को मिलेगा, इसके बाद आपको दोनों में HDR 10 plus का support तो मिल जाता है, लेकिन जो dolby vision का support है, वो आपको सिवा सिव रेड़ी में में देखने को मिलता है, real me में यह feature आपको देखने को नहीं मिलता है, तो देखा जाए तो आप एक बढ़िया display के लिए, अगर मैं आपको recommend करूँ तो फिर आपको real me की तरफ जाईए, बस खाली इसमें doubtby vision का support नहीं है, लेकिन इसमें जो brightness है, वो इसकी काफी तग रही है, और यहाँ पर बात की जाए इसमें chipset की, तो यहाँ पर Redmi में हमको यहाँ पर 6 एनम पे base है, जि आपको इसमें 7 लाग की उपर देखने मिलते हैं, यह मेरी fairway chipset है, और यह heat नहीं करती है, performance काफी जादा आपको consistent निकाल के देगी, और यह in fact यह Redmi जो chipset है, media tech dimensity 1080, वह यह उससे भी कई जादा powerful है, तो फिर आपको chipset के लिए definitely, आपको real me की ही तरफ जाईए, और यहाँ प कि अगर आप लोग मुझसे 2 साल पहले पूछते, तो मैं आपको real me recommend कर रहा होता है, लेकिन इस समय real me का software में ads काफी ज़्यादा आगे हैं, और bloatware तो मतलब कोई limit नहीं है, भर भर के दे रहे हैं, लेकिन उस मामले में Redmi काफी ज़्यादा, मतलब जो MIUI है, वो काफी ज़्य पहल ले आए हैं, ये प्लस आपको इसमें चार साल तक की security updates मिल जाएंगे, और यहाँ पर बात कीजाए, इसमें battery backup और charging की तो दोनों में आपको 5000 mh की battery मिल जाती है, तो no doubt आपका phone एक दिंग तक की आराम से चल जाएगा, बाकि यहाँ जो charger जो है Redmi में भी अच्छा है, 67 watt क एक super fast charger आपको इसमें दो बास मिल जाता है, लेकिन जो real me है उसमें थोड़ सा बेटर मिलता है, 80 watt का मिल जाता है, तो इतना फरक है, मेरे साब से कुछ ज़्यादा फरक नहीं, इसमें आप ज़्यादा दिमान मत लगाईए, दोनों का battery backup और charging में experience आपका अच्छा रहने वा और आप लोग ऐसा मत समझेए कि OIS का काम बेसकली खाली वीडियो में stability खाली produce करना होता है, ऐसा नहीं होता है, यह night photography भी enhance कर देता है, काफी bright आप लोग night photography भी ले पाएंगे, real me की बात करें तो उसका main camera अच्छा है, 64 megapixel का है, लेकिन कोई भी OIS के साथ में नहीं आता है, तो यहाँ पर हमको एक big compromise जिसमें देखने को मिलता है, बाकि आपको दोनों में 88 megapixel का ultra bird का मिलते है, और 2 megapixel का macro lens मिलेगा, वीडियो शूर आप लोग दोनों में 4K तक की कर पाएंगे, काफी अची बात है, सेल्फी आपको दोनों में 16 megapixel की मिलेगी, वीडियो शूर आप ल जादा कमाल की हो जाएगी, प्लस जो वीडियो ग्राफी है वो भी आपके काफी जादा कमाल की हो जाएगी, और हाँ सेल्फी के लिए दोनों फोन ठीक ठाक है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, और यहाँ पर बात की जाएं में security की तो दोनों में आपको face unlock option मिल जाता है, ले यहाँ पर 5G के bands भी आपको redmi में थो से better मिलते है, IP53 की rating मिल जाती है, और IR blaster भी मिल जाता है, तो यह सभी premium features realme से missing है, और यहाँ पर बात कीज़ए इसमें build quality और design की, तो again redmi आगे निकल जाता है, यहाँ पर glass build quality मिल जाती है, frames आपको plastic मिलेंगे, और realme की full body है, वो complete यहा यहाँ मिलती है, जो storage type है, वो आपको UFS 3.1 की मिल जाती है, जो कि again एकदम flagship range वाली है, जो कि app open close में काफी जदा help करेगी, काफी fast हो जाएगी, तो finally बात आती ही, मेरे point of view की कि आपको कौन सा phone buy करना चाहिए, देखिए यहाँ पर redmi का phone, एक basically mid range phone ही, आप लोग इसको मानी ह तो यहाँ पे उससाब से जो features है, जैसे कि कई मामले में इसने realme GT को भी पीछे कर दिया, जैसे कि display में dolby vision का होना, और यहाँ पे जो software है, उसके मामले में भी redmi अलब phone आगे निकल जाता है, compared to realme, पिलस यहाँ पे जो camera की performance है, again यह काफी जदा आपको इसमें better देखो मिल 5G के bands भी जादा मिलते है, I-53 की rating मिल जाती है, I-I blaster मिल जाता है, build quality, glass build quality मिल जाती है, तो हाँ यह जो complete जो feature लेकर के आ रहा है, तो यह हाँ अपने price point पे काफी सही है, लेकिन अगर realme की बात करें, तो यहाँ पे भी कोई अच्छे features मिलते है, पहली बात तो यह phone काफी सस chipset है, वो मुझे बहुत जादा पसंद आई है, Qualcomm Snapdragon 870 बहुत अगरी chipset है, no doubt आप लोग gaming के लिए, video editing के लिए आप ले सकते हैं, आराम से कोई दिक्कत नहीं आएगी, और 80 watt का charger भी आपको इसमें दवास में मिल लाए, और बाकि आपको इंडी फिंगर पी sensor और बाकी storage यह आपको इसमें better चीजें देखने मिल जाती है, तो आई होब कि आपके सब इडाउस के लिए हो गया होएंगे, तो उसमें पर वीडियो के लाइक जाओ कर दीजिए, हमाई चैनल को subscribe कीजिए, अगर आप लोग मुझे support करना चाहते हैं, मिलते हैं आप से अगले वीडियो में तड़ वेबल